गुड मॉर्निंग हमारे Class-12 के प्यारे बच्चों। आज हम लोग तीसरी पोएम KeepingQuiet के क्वेश्चन आंसर पर चलेंगे। आपकी तीसरी पोएम जो है मीन्स पोएट्री में आपकी जो तीसरी पोएम है KeepingQuiet का आज हम लोग क्वेश्चन आंसर देखेंगे। यहाँ पर देखिए एनसीईआरटी जोन में प्यारे बच्चों दिया है थिंक इट आउट में, थिंक इट आउट में चार क्वेश्चन दिए हुए हैं, इसलिए आज चारों क्वेश्चन का हम लोग उत्तर देखेंगे। और चारों क्वेश्चन का इसलिए करा रहे हैं क्योंकि आपके एग्जाम में स्टेंजा बेस्ड क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है, तो इसलिए हो सकता हो इस प्रकार से भी क्वेश्चन आंसर पूछ सकता है, तो इसलिए चारों को थिंक इट आउट के चारों क्वेश्चन कराएंगे प्यारे बच्चों। और इसके साथ इस चैप्टर की, इस पोएम की ये लास्ट जो है वीडियो है, लास्ट क्लास है। इसके पहले हमने चार क्लास इस पोएम की ऑलरेडी ले चुके हैं, इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन ले चुके हैं, स्टेंजा बेस्ड क्वेश्चन आंसर करा चुके हैं, सेंट्रल आइडिया करा चुके हैं, रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट एक्सप्लेनेशन करा चुके हैं। तो प्यारे बच्चों ये आज लास्ट क्लास है आपका, इसके बाद नेक्स्ट पोएम शुरू कर देंगे। आज ये लास्ट क्लास है आपकी इस पोएम का, KeepingQuiet की ये लास्ट क्लास आज है। और इसके पहले हमने चार चैप्टर प्रोज का कंप्लीट करा चुके हैं, तीन चैप्टर आपका पोएट्री का कंप्लीट हो चुका है और दो चैप्टर आपका विस्तार का मीन्स शॉर्ट स्टोरी का प्यारे बच्चों कंप्लीट हो चुका है। यदि पुरानी क्लासें आपने अटेंड नहीं किया है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी UP board class twelfth English new syllabus, UP board class twelfth English new syllabus करके प्लेलिस्ट मिल जाएगी, तो उसमें आपको सारी क्लासें मिल जाएंगी प्यारे बच्चों। तो जल्दी से हम लोग पहले क्वेश्चन आंसर पे आ जाते हैं, इसके पहले क्वेश्चन आंसर पे आ जाते हैं। और इसके पहले क्वेश्चन आंसर पे, क्वेश्चन आंसर पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-12 के बच्चों में, सभी बच्चों में अवश्य शेयर करेंगे और खास करके ग्रामीण क्षेत्र के बच्चों में अवश्य पहुंचना चाहिए प्यारे बच्चों। तो पहले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, what will counting up to 12 and keeping still help us achieve, means 12 तक गिनती गिनना और शांति रखना हमें क्या प्राप्त करने में सहायता करेगा। Means what will counting up to 12 means 12 तक गिनती गिनना एंड कीपिंग स्टिल और शांत रखना, still help us achieve means मदद करेगा, अस अचीव मीन्स प्राप्त करने में, हमें क्या प्राप्त करने में मदद करेगा। मीन्स अपने शांत रखना मीन्स शांत रखना और 12 तक गिनती गिनना हमें क्या प्राप्त करने में मदद करेगा, क्योंकि शुरुआती स्टेंजा में कहा था ना कि 12 तक गिनती गिनना और शांत रहना है, तो वही यहाँ क्वेश्चन बना हुआ है कि वह हमें क्या प्राप्त करने में मदद करेगा, क्या प्राप्त करने में सहायता करेगा। तो पहले क्वेश्चन के प्यारे बच्चों जल्दी से उत्तर हम लोग देख लेते हैं। प्यारे बच्चों यहाँ देखिए Flamingo poetry Poem-3 Keeping Quiet UP board English class 12 think, think it out question answer, YouTube आपका हो गया Diamond Academic Classes. तो जल्दी से प्यारे बच्चों आ जाते हैं, पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, उसका उत्तर भी आपको दिख रहा होगा, जल्दी से इसके क्वेश्चन के उत्तर पे आ जाते हैं। By keeping quiet and calm man means शांत रखने से और इच्छाएं शांत रखने से will realise his follies means मनुष्य एहसास करता है, रियलाइज मीन्स महसूस करता है, his follies means follies means अपनी गलतियों को। तो मनुष्य क्या एहसास करता है, क्या महसूस करता है, अपनी गलतियों को महसूस करता है। And refrain from, refrain means होता है दूर रहना, और दूर रहता है from harmful destructive activities means खतरनाक गतिविधियों से। एक्टिविटीज मीन्स गतिविधियां, डिस्ट्रक्टिव मीन्स खतरनाक, हार्मफुल मीन्स नुकसानदायक, नुकसानदायक खतरनाक गतिविधियों से वह क्या रहता है, दूर रहता है। मीन्स, अ, क्या करने से, अ, अपने आप को शांत रखने से, बारह गिनती गिनने से मनुष्य अपनी गलतियों को एहसास करता है और खतरनाक जो है हानिकारक गतिविधियों से वह क्या रहता है, रिफ्रेन रहता है, मीन्स दूर रहता है। It will also help in creating a feeling of natural understanding. अब ध्यान देना, इट विल आल्सो यह, यह भी मदद करता है in creating a feeling means एक भावना को बनाने में, नेचुरल अंडरस्टैंडिंग मीन्स प्राकृतिक समझ की, प्राकृतिक समझ की भावना को बनाने में भी यह मदद करता है। And introspection among human beings, introspection means क्या होता है, अ, अंतरावलोकन। इंट्रोस्पेक्शन मीन्स क्या होता है, अंतरावलोकन। अंतरावलोकन करने में एमांग ह्यूमन बींग्स मीन्स सभी व्यक्तियों में, ह्यूमन बींग्स में अपने आप को अंतरावलोकन करने में यह क्या करता है, मदद करता है। तो आपको पता हो गया कि आपको शांत रहने या फिर बारह तक गिनती गिनने से क्या मदद मिलती है, क्या चीज़ें में सहायता करता है। तो पता हो गया ना कि यह अपनी गलतियों को महसूस करने में सहायता करता है और जो है खतरनाक गतिविधियों से हम इससे दूर रहते हैं और एक प्राकृतिक समझ यह हमें उत्पन्न करती है। तो यही प्यारे बच्चों इसका उत्तर हो गया। तो जल्दी से एक बार फिर से उत्तर देख लो। By keeping quiet and calm, man will realize his follies and refrain from harmful destructive activities. It will also help in creating a feeling of natural understanding and introspection among human beings. तो प्यारे बच्चों ये हो गया पहले क्वेश्चन का उत्तर हो गया। अब हम लोग आ जाते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ, हम लोग बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, दूसरा क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चों। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है, डू यू थिंक, क्या आप सोचते हैं दी पोएट एडवोकेट्स, एडवोकेट्स मीन्स वकालत करना होता है, एडवोकेट मीन्स क्या होता है, वकालत करना। डू यू थिंक, क्या आप सोचते हैं दी पोएट एडवोकेट्स कभी वकालत करता है टोटल इनएक्टिविटी मीन्स पूरी तरह से निष्क्रियता एंड डेथ मीन्स मृत्यु की। क्या कभी पूरी तरह निष्क्रियता और मृत्यु की वकालत करते हैं, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं? मीन्स डू यू थिंक, क्या आप सोचते हैं दी पोएट एडवोकेट्स कभी वकालत कर रहा है टोटल इनएक्टिविटी पूरी तरह से निष्क्रियता एंड डेथ मीन्स और मृत्यु? तो ऐसा तो नहीं है, तो नो हम कह देंगे, क्योंकि वह कहता है कि इसका ये मतलब नहीं है कि अति चौथे स्टेंजा में सीधे कहता है इसका ये मतलब नहीं है कि हम पूरी तरह निष्क्रिय, निष्क्रिय आप होकर के बैठ जाओ, मृत्यु एक मरे हुए के समान हो जाओ। सिर्फ KeepingQuiet का मतलब ये है कि आप कुछ समय के लिए अपने बारे में सोचो, इंट्रोस्पेक्शन करो, कुछ समय के लिए इंट्रोस्पेक्शन करो। ऐसा नहीं कि दिन भर इंट्रोस्पेक्शन ही करते रहो, अंतरावलोकन ही दिन भर करते रहो, कोई काम धाम ना करो, अंतरावलोकन ही करते रहो, तो ऐसा नहीं कह रहा है। मीन्स पूरी तरह निष्क्रियता नहीं कह रहा है, केवल कुछ समय के लिए कह रहा है। तो प्यारे बच्चों इसका नो हो जाएगा। क्या आप सोचते हैं कपू सम-, कपि, कवि संपूर्ण निष्क्रियता और मृत्यु की वकालत समर्थन करता है? बिल्कुल नहीं। तो हम नो करके इसका उत्तर देंगे, सिर्फ नो आपको लगाना है, बस इसका उत्तर कंप्लीट हो जाएगा प्यारे बच्चों। जल्दी से इसके उत्तर को तो हम लोग देख लेते हैं।
प्यारे बच्चों, आपको क्वेश्चन नंबर दो दिख रहा होगा, जल्दी से इसके उत्तर को देख लेते हैं। सिर्फ हमने नो जोड़ करके लिखना है, किस प्रकार से लिखना है जल्दी से देख लो। तो क्या हो जाएगा, no he does not advocate, नहीं वह वकालत नहीं करता है, आइदर टोटल इनएक्टिविटी मीन्स पूरी तरह से निष्क्रियता का, आर डेथ मीन्स या फिर मृत्यु का, मीन्स कभी पूरी तरह निष्क्रियता या मृत्यु का वकालत नहीं कर रहा है। He makes it quite clear, यह पूरी तरह से क्लियर कर देता है, स्पष्ट कर देता है, that it stillness means means Shanti should not be confused means उसमें भ्रमित नहीं होना है, विथ टोटल इनएक्टिविटी मीन्स पूरी तरह से निष्क्रियता में। शांति से भ्रमित ये नहीं होना है कि हमें पूरी तरह निष्क्रिय हो जाना है। कभी कहता है he makes it quite clear, वह स्पष्ट रूप से कहता है that stillness should not be confused, शांति का मतलब इसमें ये नहीं है कि उसमें भ्रमित नहीं हो जाना है, विथ टोटल इनएक्टिविटी मीन्स पूरी तरह से निष्क्रियता से भ्रमित नहीं हो जाना है। शांति का तात्पर्य ये नहीं कि हम पूरी तरह से निष्क्रिय हो जाएं, शांति का तात्पर्य है कि कुछ समय के लिए हम अपना इंट्रोस्पेक्शन करें, अपना मूल्यांकन करें, अपने बारे में चिंतन करें, एक कुछ समय के लिए, हमेशा के लिए नहीं, मृत्यु के समान न, मृत के समान ना बन जाओ। तो प्यारे बच्चों ये हो गया उत्तर। तो जल्दी से इसका उत्तर एक बार फिर से देख लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, no he does not advocate either total inactivity और death, he makes it quite clear that stillness should not be confused with total inactivity. तो प्यारे बच्चों ये हो गया क्वेश्चन नंबर दो का उत्तर हो गया। अब हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं। और क्वेश्चन नंबर तीन पे बढ़ने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और Class-12 के बच्चों में सभी बच्चों में शेयर अवश्य करिएगा, चाहे आपको कोचिंग का ग्रुप हो, स्कूल का ग्रुप हो, कहीं का भी कोई ग्रुप हो, आप शेयर अवश्य करिएगा। प्यारे बच्चों जल्दी से क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ हम लोग पहुंच जाते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या है प्यारे बच्चों, what is the sadness means उदासी क्या है, that the poet refers to the poem, जो कवि जो है रिफर्स मीन्स उल्लेख करता है, to in the poem means इस कविता में, मीन्स क्या उदासी क्या है जिसको कविता इस कवि कवि ने इस कविता में उल्लेख करता है मीन्स व्याख्या करता है। What is the sadness means उदासी क्या है, दैट द पोएट जो कि कवि रेफर्स मीन्स उल्लेख करता है, व्याख्या करता है, to in the poem means इस कविता में। उदासी क्या है जो पोएट इस कविता में क्या करता है, उल्लेख करता है। तो अब जल्दी से हम लोग देख लेते हैं कि उदासी क्या है। प्यारे बच्चों इसका क्वेश्चन का उत्तर क्या हो जाएगा, जल्दी से हम लोग देख लेते हैं। तो कि कौन सा दुख है जो है रिफर कौन सा, what is the sadness, कौन सा दुख that the poet refers to in the poem, इस कविता में जो है रिफर करता है मीन्स उल्लेख करता है, तो क्या हो जाएगा, द सैडनेस मीन्स वह दुख that the poet refers in the poem, जो कवि इस कविता में दिखाता है KeepingQuiet, वह दुख जो कवि इस कविता KeepingQuiet में दिखाता है, इज द सैडनेस वह दुख है of never understanding one self, कि स्वयं को कभी न समझ पाना, स्वयं को कभी न समझ पाना, यह वह दुख को दिखाता है। एंड नेचर मीन्स और प्रकृति को, व्यवहार को, स्वयं के व्यवहार को जो व्यक्ति नहीं समझ पा रहा है उसको यह, उस दुख को यह दिखा रहा है। Human beings in a frenzy, मानव क्या है, इन फ्रेंजी मीन्स उन्माद में है, ऑफ एक्टिविटीज मीन्स गतिविधियों के, गतिविधियों के उन्माद में मानव व्यस्त हैं। Have no time for introspection, उनके पास कोई समय नहीं होता है। फॉर इंट्रोस्पेक्शन मीन्स अंतरावलोकन करने के लिए उनके पास कोई समय नहीं होता है, इस बात को कवि का दुख है। एंड दस थ्रीटन देमसेल्फ, इसलिए उन्हें धमकाता है विथ डेथ और डिस्ट्रक्शन मीन्स मृत्यु या विनाश से, इसलिए इस प्रकार से उन्हें क्या करता है, धमकाता है। तो प्यारे बच्चों, किस प्रकार सा दुख है जो है, किस प्रकार से कवि को दुख है कि एक व्यक्ति को अपने व्यवहार को समझने के लिए उसके पास टाइम ही नहीं है। जो है गतिविधियों में मनुष्य जो है उन्माद की गतिविधियों में मीन्स फालतू की गतिविधियों में पूरी तरह से व्यस्त है, इस बात को कवि को दुख है। तो इस प्रकार से वह उसे धमकाता है मृत्यु और डिस्ट्रक्शन के माध्यम से। तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से इसका अर्थ देख लो, फिर से अर्थ देख लो, तो क्या हो जाएगा। The sadness that the poet refers in the poem KeepingQuiet, इस कविता में जो है Keeping Quiet में जो दुख की बात है, इज द सैडनेस, वह यह दुख है कि आप never understanding one self and nature की जो है मानव अपने व्यवहार को समझ नहीं पा रहा है। Human beings in a frenzy of activities, गतिविधियों, उन्मादी गतिविधियों में मानव व्यस्त है। Have no time for introspection, उसे अंतरावलोकन करने के लिए कोई समय नहीं है। And thus threaten themself with death और डिस्ट्रक्शन, इस प्रकार उसे मृत्यु से क्या किया जा रहा है, मृत्यु और विनाश से धमकाया जा रहा है। तो प्यारे बच्चों, क्या उत्तर इसका हो गया, जल्दी से फिर से देख लो। The sadness that the poet refers to in the poem KeepingQuiet is the sadness of never understanding oneself and nature. Human beings in a frenzy of activities have no time for introspection and thus threaten themselves with death or destruction. तो प्यारे बच्चों, ये हो गया आपका क्वेश्चन तीन का उत्तर हो गया। अब हम लोग च-, क्वेश्चन नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं और लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आपका लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी से हम लोग देख लेते हैं अंतिम क्वेश्चन की क्या है, उसका उत्तर क्या होगा। प्यारे बच्चों, चौथा क्वेश्चन क्या है, व्हाट सिंबल, कौन सा प्रतीक फ्रॉम नेचर मीन्स, अ, प्रकृति से, डज द पोएट इनवोकेट मीन्स, अ, कवि इनवोकेट करता है मीन्स उत्पन्न करता है, to say that there can be life under apparent stillness. Apparent means होता है स्पष्ट या प्रत्यक्ष, स्टिलनेस मीन्स खामोशी, शांति के अंदर। मीन्स कवि प्रकृति से किस प्र-, अ, किस प्रतीक का याद दिलाता है, स्मरण करता है, यह कहने के लिए कि स्पष्ट शांति के अंतर्गत जीवन भी हो सकता है। मीन्स कवि किस प्र-, अ, प्रकृति से किस प्रतीक का स्मरण कराता है कि यह कहने के लिए कि प्रत्यक्ष मीन्स स्पष्ट शांति के अंतर्गत जीवन भी हो सकता है। तो उसमें पृथ्वी को बीच में इंक्लूड करता था। लास्ट स्टैंजा में देखोगे कि उसने अर्थ को इंक्लूड किया था। तो जल्दी से उसके उत्तर को हम लोग देख लेते हैं।
प्यारे बच्चों देखिए ये क्वेश्चन नंबर चार का जो है उत्तर है, जल्दी से देखिए। वही क्वेश्चन है, what symbol nature does the poet invocate to say that there can be life under the apparent stillness. Means खामोशी के अंदर, स्पष्ट खामोशी के अंतर्गत भी जीवन हो सकता है, कैसे इस बात को सिद्ध करता है। तो जल्दी से देख ले सकते, देख लेते हैं इसके उत्तर को। The poet uses the earth, means कवि किसका प्रयोग करता है, पृथ्वी का प्रयोग करता है, एज अ सिंबल मीन्स प्रतीक के रूप में, टू शो दिखाने के लिए, that can be life under apparent stillness means अत्यधिक खामोशी के अंतर्गत भी जीवन हो सकता है। यह दिखाने के लिए कि अत्यधिक खामोशी के अंतर्गत भी जीवन हो सकता है, वह किसका प्रतीक लेता है, पृथ्वी का प्रतीक लेता है। तो प्यारे बच्चों इतने में आपका उत्तर कंप्लीट हो गया। एक तरह से देखेंगे तो उत्तर कंप्लीट हो गया इतने में ही, इतने में उत्तर कंप्लीट हो गया, लेकिन थोड़ा सा हमने समझाने की कोशिश किया हुआ है, इसे लास्ट तक थोड़ा सा देखोगे तो हमने समझाने की कोशिश किया हुआ है। तो क्या हो जाएगा, दी अर्थ कैसे पृथ्वी किस प्रकार से स्पष्ट रूप से उदाहरण है वही इसमें बताया गया है। The earth is still at night, पृथ्वी रात में एकदम खामोश रहती है। एंड आल्सो ड्यूरिंग विंटर, और जो है विंटर के समय, when everything seems dead, winter के समय क्या होता है कि सब कुछ प्रतीत होता है कि समाप्त हो चुका है। हाउएवर फिर भी this stillness does not actually mean, इस खामोशी का मतलब यह नहीं होता है कि डेथ मीन्स मृत्यु, इस खामोशी का मतलब यह नहीं होता है कि मृत्यु हो गई है। The earth is always alive, पृथ्वी हमेशा जीवित रहती है। And we can see the signs of the again soon, और इसके हम चिन्ह फिर दोबारा देख लेते हैं। Thus the poet says that, इस प्रकार से कवि कहता है, that we should look to the earth to understand, हमें पृथ्वी को देखना चाहिए, टू अंडरस्टैंड मीन समझने के लिए, how to keep still and quiet it remain alive, जीवित रहती हुई किस प्रकार से हम शांत रह सकें, हमें पृथ्वी से सीखना चाहिए। तो प्यारे बच्चों यही हो गया आपका क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर। तो क्या उत्तर है आपका, एक बार फिर से देख लो। The poet uses the earth as a symbol to show that there can be a life under apparent stillness. The earth is still at night and also during winter when everything seems dead. However, this stillness does not actually mean death. The earth is always alive and we can see the signs of life again soon. Thus, the poet says that we should look to the earth to understand how to keep still and quiet it remain alive. तो प्यारे बच्चों ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर चार का उत्तर हो गया, ये आपके लास्ट क्वेश्चन का उत्तर हो गया प्यारे बच्चों। ये आपका अंतिम क्वेश्चन था प्यारे बच्चों, आपका क्वेश्चन चारों क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। थिंक इट आउट का चारों क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया। तो अब जो है, जो भी बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और Class-12 के सभी बच्चों में शेयर बस करेंगे। बार बार इस बात पे हम कह रहे हैं कि आप, आपका कोई स्कूल का ग्रुप हो, कोचिंग का ग्रुप हो, आप अपने साथ के दोस्तों को इंडिविजुअल शेयर कर सकते हैं, चाहे जैसे शेयर करें, तो सभी शेयर करना चाहिए। और यदि आप हमारे ब्लॉगिंग चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो सूरज यादव जौनपुर करके सर्च करेंगे तो आपको मेरा ब्लॉगिंग चैनल मिल जाएगा। प्यारे बच्चों अब अगली पोएम आपकी शुरू करेंगे, अ थिंग ऑफ ब्यूटी।
आज इस पोएम की लास्ट क्लास थी, अगली पोएम शुरू करेंगे अ थिंग ऑफ ब्यूटी। प्यारे बच्चों, अगली पोएम आपकी क्या होगी? अ थिंग ऑफ ब्यूटी। तो अगली क्लास में आपको नेक्स्ट पोएम के साथ शुरू करेंगे और ये आपका यहीं पर क्लास समाप्त होती है, ये पोएम भी आपकी पूरी तरह यहीं समाप्त होगी। अगली क्लास में प्यारे बच्चों मिलेंगे अ थिंग ऑफ ब्यूटी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए टेक केयर बच्चों, अपना ध्यान रखना, अपने परिवार का ध्यान रखना।